नमस्कार जी, आपको बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार भैया, आपका भी स्वागत है Blue Guard food processing machinery Balaji industries में।
जी जी, तो आज आप हमारे ऑडियंस के लिए क्या स्पेशल लेके आए हैं?
सर आप आज ऑडियंस के लिए स्पेशल हमने मशीन जो बनाया है Potato Peeler, आलू छिलने का मशीन।
आलू छिलने।
ये वाला आलू छिलने का मशीन है और ये हो गए Sugarcane जूस मशीन जो ऑटोमेटिक वाला है आज के दिन में जो अपडेट है वो।
हम्म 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 हम्म
ये बगल में जो खड़ा है वो Gravy Machine, ये वाला है Chilly Cutter.
हम्म। अच्छा, तो फर्स्ट अपन यहाँ पे बात करते हैं, जैसे ये Potato Peeler Machine है, यानी कि आलू छिलने का मशीन, तो ये किन किन लोगों के लिए फायदेमंद है?
Yes यस सर, ये वाला मशीन जो है, जो जिसको हर दिन ज्यादा आलू छिलने का जो रहता है, जो चाहे बोले तो कोई कैटरिंग वाला हो गया, होटल वाला हो गया, कोई क्षेत्र जो होता है कि वहां इसका ज्यादातर यूज रहता है।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, तो अब बात करते हैं अपन कि कितनी कैपेसिटी होती होगी इसमें, कितना मतलब आलू एक घंटे में या हम्म हम्म
सर ये वाला मॉडल है 10 केजी का है और ये इसमें 5 से 10 मिनट में 10 केजी का जो उसका प्रोडक्शन निकल जाता है।
यानी कि पांच मिनट में दस केजी आलू छिल जाते हैं मतलब।
यस यस राइट।
तो क्या आलू को मतलब उबाल के छिलना पड़ता है या फिर सीधे डायरेक्ट?
नहीं नहीं, आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है कि आलू इसमें डाल देना है, साथ में थोड़ा इधर एक जो पानी जहां से इनलेट करना है ये पॉइंट भी दिया हुआ है, इधर से थोड़ा पानी इनलेट करना है और 5 मिनट में उसके साथ डालना है पानी, और ये वाला स्टार्ट करने के बाद 5 मिनट में निकल जाता है।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, पानी थोड़ा थोड़ा डालना पड़ेगा या फिर एक साथ डाल सकते हैं अपन?
नहीं नहीं, इधर से थोड़ा कंटिन्यू थोड़ा फ्लो देना पड़ता है तो थोड़ा यस सर।
अच्छा, कंटिन्यू डालना रहना पड़ता। फिर आलू कहाँ से निकलेगा ये वापस से?
ये आपको इधर से ये वाला ओपन करेंगे, आप कर सकता हूँ, इधर से करेंगे तो इधर से आलू निकल जाता है।
हम्म हाँ हाँ हाँ, बाहर निकल जाएगा।
यस, और इधर का जो वेस्टेज जो पानी है इसमें साइड में दीवा इधर से निकल जाता है साइड में।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा, अब अपन बात करते हैं कि इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन की, कि इलेक्ट्रिसिटी मोटर कितनी क्या है वो।
यस यस, इसमें वन एचपी की मोटर रहती है और वो भी copper winding power saver motor होती है कि जहां कहां पे भी लगाया तो आपका कम पावर कंज्यूम करता है।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। तो क्या मोटर भी आप ही बनाते हैं?
यस, इसका मोटर का प्रोडक्शन भी मेरा खुद का है कि खुद का डिजाइन वाला copper motor, copper winding motor उसमें डाला हुआ है।
हम्म। अच्छा अच्छा, तो कितना एचपी का? वन एचपी का।
वन एचपी का सब हाफ एम्पियर।
तो कितना इलेक्ट्रिसिटी खाता होगा? हाफ एम्पियर लेता है।
यस,
अच्छा, तो यानी कि ये जो आलू छिलने का मशीन है बहुत अच्छा लगा है और सभी लोगों के लिए फायदेमंद होगा।
फायदेमंद है कि थोड़ा काम थोड़ा टाइम में ज्यादा काम हो गया,
जी हाँ, मतलब मजदूर की झंझट खत्म हो जाएगी।
खत्म हो जाती है। यस यस।
और उसके बाद में और क्या प्रोडक्ट आप दिखाने वाले हैं इस वीडियो में?
एक जो एक पड़ा है वो है Chilly Cutter.
अच्छा, ये क्या काम आएगा?
ये जो कोई भी है, कोई सब वेजिटेबल्स है उसका छोटा छोटा पीस करने के लिए टुकड़ा जो करना है तो उसके लिए जो चाहे एक एग्जांपल दूं तो आपको जो आ, सलाद जो बनाना है खाने के साथ जो सलाद चलता है तो उसमें जो कोई कोबीज हो गया, टमाटर हो गया, आलू का जो भी करना है छोटा पीसेस तो वो भी हो गया, प्याज हो गया, उसके हिसाब से उसका छोटा छोटा पीस करने के लिए ये वाला Chilly Cutter Machine use आता है।
हम्म टुकड़े करना, हाँ हाँ। हम्म। अच्छा। हम्म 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 अच्छा, तो ये कितना निकाल देती होगी एक घंटे में?
सर एक घंटे में वो भी एक बीस के जी आपका, एक घंटे में बीस पच्चीस के जी आपका जो कोई भी चीज है उसका छोटा छोटा पीस कर सकता है सर।
बीस के जी। हम्म हम्म। अच्छा अच्छा, तो अब और क्या है आपके पास?
सर ये उसके बाद ये आपके बगल में पड़ा Sugarcane जूस मशीन है।
अच्छा।
ये ये 1.5 डेढ़ एचपी का है Sugarcane जूस मशीन।
हम्म। हम्म हम्म।
अंदर में जो रोलर है वो पूरा सॉलिड है और एस एस थ्री जीरो फोर का है।
हम्म हम्म हम्म
उसमें उसकी मेन खासियत वो है कि पूरा लो मेंटेनेंस है, फ्री मेंटेनेंस है।
हम्म। अच्छा।
उसको एक बार गन्ना डाला तो आपको पूरा एक बार में रस निकल जाता है।
हम्म। अच्छा, नेक्स्ट यहाँ पे कुछ Gravy Machine दिख रही है, तो इसका कुछ आप स्पेसिफिकेशन बताइए।
यस सर, इसका स्पेसिफिक उसमें दो एच पी तीन एच पी अवेलेबिलिटी होता है।
हम्म।
उसका जो पूरा चैम्बर है वो पूरा एसएस का रहता है।
अच्छा,
जो फ्लोर मिल रहता है उसमें रहता है एल्यूमिनियम का, इसमें पूरा एस एस थ्री जीरो फोर का पूरा एसएस, उसका दाती भी एसएस का है, जाली भी एसएस का है, उसका बीटर जो है वो सब वगैरह एसएस का है।
पूरा पूरा ऐसे ऐसे मतलब ऊपर से पूरा। हम्म। अच्छा, तो ये मतलब कहाँ कहाँ पे उपयोग आता है?
ये भी कैटरिंग में हो गया कि समझो कि कोई आजकल कोई सब्जी बनाते उसमें Gravy डालने का, चाहे पंजाबी साग ले तो उसमें सब वगैरह की Gravy की जरूरत पड़ती तो, तो एक Gravy, Gravy करने के लिए होता है।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा, ये तो मतलब अपना चूरमा बनाते राजस्थानी में, तो चूरमा भी पीस सकते हैं।
हाँ तो उसमें हाँ वो भी पीस सकते हैं sir.
<laughs> जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
Yes yes right exactly.
अब अपन यहाँ पर ये बात कर लेते हैं कि ये जितने भी आप मशीन के बारे में बात कर रहे हैं, तो इस पे कोई सर्विस मेंटेनेंस आता है सर?
Yes सर, सर्विस मेंटेनेंस तो कोई है नहीं। इसमें जो मोटर रहती है वो कॉपर वाइंडिंग मोटर रहती है, उसमें हम वन ईयर की वारंटी देते हैं सर।
हम्म। अच्छा।
यस, कॉपर मोटर रहता है उसका वन ईयर का वारंटी रहता है सर।
हम्म हम्म। और जो चैम्बर है उनका क्या है?
नहीं, उसका तो लाइफ टाइम है सर, लाइफ टाइम है जब तक।
चल लाइफ टाइम, जब तक जिंदगी है तब तक ऐश करो। <laughs> अब ये जितने भी मशीनें हैं उसमें से कुछ डेमो भी दिखाएँगे आप?
यस है। यस सर, आपके मैं आज आपको डेमो दिखाऊँगा ये Potato Peeler जो आलू छीलने का मशीन है उसका आपको लाइव डेमो देखी, देखेंगे।
जी। हम्म। चलिए, तो कैसे गए मतलब सिलाई होती है इसकी बताइए आप।
जो फर्स्ट ऑफ ऑल तो क्या है कि इसका पावर में जो उसका जो कोड वायर होता है उसमें पावर प्लग में स्टा, स्विच स्टार्ट करके मशीन स्टार्ट हो जाता है।
हम्म हम्म। मशीन
डाल देता हूँ सबको, पानी डालू ना वीडियो उतारता हूँ।
हाँ, डालो।
वाह।
बंद कर दिया, फोन नीचे हो गया।
दोस्तों इस मशीन को खरीदना चाहते हैं तो बालाजी इंडस्ट्री और ब्लू गार्ड ब्रांड है इनकी, तो आप यहां आकर भी विजिट करके खरीद सकते हैं। साथ ही में मैं नंबर प्रोवाइड कर दूंगा तो आप घर बैठे भी इसे खरीद सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा है तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें। अगर आपके कोई भी सुझाव हो या फिर सवाल हो तो आप हमें कमेंट करके बताएं। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। और ये वीडियो अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो करें ताकि आने वाले वीडियो आप सबसे पहले देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।